अगर आप ये सोच रहे हैं कि बोर्ड में ये writing चलेगी या नहीं चलेगी, तो मैं आपको इतना बता दूं कि ये writing हंड्रेड परसेंट चलेगी। तो मैं यही कहूँगा कि आप यही writing सीखें, किसी और writing जैसे जॉनी writing के पीछे ना भागें, यही writing सीखें, इसी पे मेहनत करें और इसी को अच्छा करें। तो इसलिए मैं आपको बताता चलूँ कि आप जॉइनिंग writing के पीछे ना भागें तो ही बेहतर है। उसको एक तो सीखना मुश्किल है, सीख लिया तो फिर उसके बाद सब टीचर्स वगैरह यही बोलते हैं कि वो writing बिल्कुल बेकार है। तो इसलिए आपकी बेहतरी यही है कि आप इसी writing को फोकस।
kp moon star channel पे खुश आमदीद। दोस्तों, writing thik karne ke liye आपने सबसे पहले काम ये करना है कि अपने आप को समझाना है कि आपने writing ठीक करनी है और हर हाल में ठीक करनी है। देखें, जब तक writing ठीक नहीं होगी जब तक आप अपने आप को इस बात के लिए पक्का नहीं कर लेते कि आपने writing ठीक करनी है, क्योंकि writing ठीक करने के लिए सबसे पहले काम ये है कि आपने अपने आप को पक्का कर लेना है कि writing ठीक करनी है। Writing ठीक होगी तभी मैं कुछ करूँगा। जिस तरह ज़िद की जाती है हर चीज़ की, इसी तरह जैसे बचपन में ज़िद करते हैं जब तक कोई चीज़ नहीं मिलेगी तब तक हम अपनी ज़िद नहीं छोड़ेंगे, तो इसी तरह इस बात को ज़िद बनाना है। Writing नहीं, ये एक ज़िद है जो आपने हर हाल में पूरी करनी है और जब भी आपको सुकून मिलेगा जब तक आपकी ज़िद पूरी नहीं की जाए। तो ये ज़िद पूरी आप खुद करेंगे, कोई और नहीं करेगा।
अब हम अपनी वीडियो को बढ़ाते हैं आगे।
सबसे पहला काम ये है कि आपने एक अच्छा सा पेन लेना है और वो पेन किस टाइप का वो आप खुद देख लीजिएगा, आपको जो पसंद आए। लेकिन अगर आप मुझसे, मैं आपको रिकॉग्नाइज़ करूँगा कि आप इस तरह का पेन लें जिसमें ये तीन फिक्स करने के लिए उंगलियां रखी हुई हैं कि आप इसमें उंगलियां फिक्स हो जाती हैं और इससे काफ़ी आसानी होती है। मैंने यूज़ किया है इसको तो मुझे काफ़ी अच्छी इसकी परफॉर्मेंस मिली। हालांकि कोई इतना ज़्यादा महंगा नहीं है, लेकिन यह है कि इसकी परफॉर्मेंस बहुत अच्छी मिली। और ये अगर आप बाय करना चाहते हैं तो मैं आपको बता दूं कि आप कराची में अगर रहते हैं तो आपके लिए बहुत ही आसानी है, उर्दू बाज़ार में आराम से आपको ये मिल जाएगा। इसके अलावा दोस्तों आप कोई और पेन भी ख़रीद सकते हैं, आपकी मर्ज़ी, आपको जो ठीक लगे। अगर आपको किसी और पे हाथ से तो आप वो लेना। लेकिन इस पेन से फ़ायदा ये है कि अगर आप ये पेन यूज़ करते हैं तो आपको इसकी एक तो अच्छी परफॉर्मेंस मिलेगी, दूसरी बात यह है कि उंगलियों में अच्छी तरह से फ़िक्स हो जाएगा, और तीसरी बात यह है कि जब भी पसीना आएगा ना, इसमें पसीना आएगा हाथों में, तो दोस्तों ये पेन स्लिप नहीं होगा, इसकी ग्रिप अच्छी है। अगर आप कोई और सा पेन यूज़ कर करना चाहते हैं तो आप वो यूज़ भी कर सकते हैं। पसीना आता है तो फिर वो आप हाथ पोंछने वगैरह में टाइम जो लगता है वो टाइम आपका नहीं ज़ाया करेगा ये। और काफ़ी अच्छा पेन है, आप इसको एक बार यूज़ करके देखिएगा। एक अच्छा सा पेन चूज़ कर लिया है, अब क्या करें, अब चार लाइनों वाली कॉपी ली। कॉपी लेने के बाद आपने इस पर writing करनी है। दोस्तों इस पर कम से कम थोड़ा काम करना है, लेकिन आपने काम करना पड़ेगा जब भी आपकी writing में इम्प्रूवमेंट आएगी। तो ये चार लाइनों वाली कॉपी लेनी है, इस पर ज़्यादा नहीं, थोड़ा वर्क करें, लेकिन यह है कि आपको हंड्रेड परसेंट इसका फ़ायदा होगा। ज़्यादा नहीं, कम से कम थोड़ा सा मुराद ये है कि रोज़ाना का एक पेज कर लिया। इस तरह से ये होगा कि आपकी writing काफ़ी हद तक बहुत अच्छी हो जाएगी और फिर इसके बाद यह है कि बिगड़ने का चांस नहीं होगा। लेकिन अगर आप इस पर काम नहीं करते तो फिर यह है कि writing ठीक करने के लिए ज़्यादा टाइम लगेगा। इस पर यह है कि आपका टाइम बचेगा। जहाँ एक महीने में होती है वहाँ पंद्रह दिन में हो जाएगी, जहाँ पंद्रह दिन में होती है वहाँ दस पंद्रह पाँच दिन में हो जाएगी। तो इस हिसाब से आपका टाइम बचेगा। हो सकता है एक दिन में ही ठीक हो जाए, हो सकता है एक महीने में हो जाए। जितने आप मेहनत करेंगे उतनी जल्दी आपका ठीक होगा। तो इसलिए आपने चार लाइनों वाली कॉपी लेनी है। अब इस कॉपी लेने के बाद आपने ये करना है कि तीन लाइंस लगानी है।
एक, दो, तीन। अब इन तीन लाइन में से कौन सी लाइन से आप writing करते हैं वो आपने देखना है, ठीक है। ये तीन लाइन आपने लगा दी, इसके बाद आपने ये देखना है कि कौन सी writing आप करना चाहते हैं। आप इस टाइप के करना चाहते हैं, इस तरफ गिरी हुई, इस तरफ का इस टाइप के करना चाहते हैं, इस तरफ गिरी हुई या इस टाइप के करना चाहते हैं। तो इन तीनों में से कोई एक चॉइस करनी है। अब होता यह है कि ज़्यादातर कुछ लोग जो है ना ये अलग अलग वर्ड लिखते हैं। अगर आप ये नहीं देखेंगे कि ये किस टाइप की writing आप कर रहे हैं तो आपसे ये होगा, ये देखें कि मैं ये जीमेल ऐसे लिख रहा हूँ, जी अगर मैं ऐसे लिख रहा हूँ ना तो ये होगा कि मैं एम ऐसा आ गया, फिर ए ऐसा आ गया, फिर आई ऐसा आ गया और फिर एल ऐसा आ गया, तो ये जीमेल की ऐसी की तैसी हो जाएगी। तो इसलिए जो है ना आपने इस बात को देखना है कि आप किस तरह से लिखते हैं। अब मैं होता ही है कि हम करते writing इस तरह से, कभी कभार हम इस तरह से जीमेल लिख रहे होंगे, मतलब कभी कभार इस तरह से लिख रहे होंगे तो कभी कभार इस तरह से लिख रहे होंगे। तो आपने पहले तो इस बात का पक्का कर लेना है कि आपने लिखना किस तरीके से, ये वाली writing लिखनी है, ये वाली लिखनी है या फिर ये वाली लिखनी है। इन तीनों में से पहले आपने इस बात को डिसाइड करना है, सही है। आप ये तीनों एक साथ नहीं कर सकते हैं, तो इसलिए आपने पहले पक्का करना है और फिर उसी writing को आपने ठीक करना है कि आपने किस तरह से ये लिखा है, इसी तरीके से आपने लिखना होगा। अगर आप ये वाला चूज़ करते हैं, ये वाला, ये वाला चूज़ करते हैं, ये वाला चूज़ करते हैं, ये वाला। अब ये हो जाए, फिर इसके बाद काम इतना आसान है। आपने चार लाइनों वाली कॉपी पे ए बी सी डी पहले पूरी ए टू जेड लिखनी है। ए टू जेड आपने ये ए बी सी डी यहाँ पे लिख देनी है। ए टू जेड आपने यहाँ पे ए बी सी डी लिख दी, तो इसके बाद ये होगा कि आपकी writing फ़िक्स हो जाएगी, ठीक है। फिर इसके बाद आपने ये काम करना है, ए टू जेड तक ए बी सी डी लिखनी है। तो ए टू जेड तक ए बी सी डी आपने जो लिखी है ना, इसको एक दफ़ा नहीं, कम से कम तीन से चार पाँच दफ़ा आपने इसको लिखना है ताकि आपको अल्फ़ाबेट सही बनाना आ जाए। तो ए टू जेड आपने ए बी सी डी लिखनी है। A to Z A B C D लिखने के बाद कम से कम चार पाँच लिखने के बाद फिर इसके बाद आपने writing शुरू करनी है इसी के ऊपर। जैसे कि अब मैं आपको दिखा दूं कि वो शुरू किस तरह करनी है। आप तो जानते हैं कि जौन सा वर्ड तीन लाइनों में आएगा वो तीन लाइनों में, जो दो लाइनों में आएगा वो दो लाइनों में। तो ये बात आपको अच्छे तरीके से पता है कौन सा वर्ड कितनी लाइनों में आएगा, तो उसके हिसाब से आपने writing करनी है, ठीक है। अब मैं जैसे यहाँ पे लिख दूँ वंस वन हुज गवर्नमेंट। इसके बाद दोस्तों आपने ये जो ए टू जेड आपने ए बी सी डी लिखी होगी ना दोस्तों, पहले तो इसको आपने ठीक करना होगा, जिसमें से जो वर्ड आपका ख़राब हो उस वर्ड को आपने अच्छे तरीके से लिखना होगा और उसको जब तक ठीक ना हो जाए उसकी जान नहीं छोड़नी होगी। जब वो वर्ड ठीक हो जाए फिर आपने ए टू जेड लिख ली, फिर उसके बाद आपने इस तरीके से writing करनी है। और ये writing ठीक जब तक ये चार पांच पेजेस हो जाएंगे writing के, ये चार लाइनों वाली पे, इसके बाद आपने क्या करना है, इसके बाद आपने आना है उर्दू वाली कॉपी पे। अब उर्दू वाली कॉपी पे आप आ गए हैं, तो अब उर्दू वाली कॉपी पे आपने ये करना है कि जिस तरह से आपने ये काम करते हैं ना कि वन वन, जिस तरह से हम ये लिखते हैं इसी तरह से आपने लिखना है। लेकिन अब जो है ना हर एक वर्ड के बाद आपने एक उंगली का गैप देना है, और क्या पता ये बात आपको मालूम हो। गैप देने के बाद एक वर्ड उसके हिसाब से ही सारे वर्ड इक्वल हों। दोस्तों इस बात का ध्यान रखिएगा, सारे वर्ड इक्वल होना चाहिए। अगर ये वर्ड इक्वल नहीं हुए तो फिर आपकी writing बहुत ही ज़्यादा बुरी नज़र आएगी। और वो जो आपको लकीरें बताई हैं इस तरह से ही आपकी writing होनी चाहिए, जो आपने चूज़ की हुई है उसी पे ही आप writing करेंगे। इसके बाद इसकी प्रैक्टिस करनी है अच्छे तरीके से, कम से कम तीस पैंतीस पैचेस आपके कहीं नहीं गए तो इससे ये होगा स्पीड भी बढ़ जाएगी, writing भी अच्छी हो जाएगी, और इसके बाद कभी चांस नहीं होगा कि आपकी writing गंदी हो। स्पीड स्लो हो सकती है लेकिन writing गंदी नहीं होगी और writing पक्की हो जाएगी। इस पर आप प्रैक्टिस करें, INSHAALLAH देखिएगा आपकी writing इतनी अच्छी हो जाएगी कि आपको ख़ुद को यकीन नहीं होगा। और इसी पर ही काम करें। अगर आप कोई और writing सीखते हैं तो आपकी वो writing सीख लें, लेकिन मैं तो ये कहता हूँ कि आप इसी पर काम करें और इसी writing को अच्छी करें। जॉइनी writing और दूसरी writing की तरफ ना जाएँ तो ही बेहतर है, क्योंकि बोर्ड में अच्छे नंबर मिल जाते हैं, इस writing से ही अच्छे नंबर मिलते हैं। तो मैं ये कहूँगा कि आप इसकी प्रैक्टिस करें अच्छे तरीके से। जितनी ज़्यादा आप प्रैक्टिस करेंगे, जितनी बड़ी आपकी जीत होगी, जितनी पक्की आपकी जीत होगी, उतनी ज़्यादा अच्छी writing होगी और उसी पर ही उतना ही अच्छा आपको इसका रिज़ल्ट मिलेगा। तो इसलिए आप इस पर अच्छी तरीके से मेहनत करें। मेहनत नहीं करेंगे तो आपको कुछ नहीं मिलेगा, मुफ्त में यहाँ पे कुछ नहीं मिलता। तो इसलिए मेहनत करनी पड़ती है हर एक चीज़ के लिए। तो इसको भी आप कोई छोटी चीज़ ना लें, ये बहुत बड़ी चीज़ है। अगर आपने इसको अभी ठीक नहीं किया तो ये कभी ठीक नहीं हो पाएगी। आपने इसको अभी ही ठीक करना चाहिए।
चैनल को subscribe करें, वीडियो को लाइक करें, कोई बात पूछें तो कमेंट में पूछ सकते हैं। दोस्तों के साथ share करें जिनकी writing ख़राब है, ताकि उनकी हेल्प हो सके और वो अपनी writing को ठीक कर सकें। इसी के साथ ALLAH हाफिज़।